Hello. Hello, a very good morning to all of you. I hope you all are fine. Welcome to Shaz Biology. और लास्ट हमने क्या पढ़ा था? लास्ट हमने पढ़ा था आपका थ्री kingdom classification. किसने दिया था थ्री kingdom classification? अर्नेस्ट हैकल ने दिया था, ठीक है। अर्नेस्ट हैकल ने थ्री kingdom classification दिया था, जिसमें उन्होंने Protista को ऐड करा दिया था। याद रखिएगा, Protista किंगडम की जो डिस्कवरी का पार्ट है ना, वो अर्नेस्ट हैकल को मिला, क्योंकि उन्होंने ही उसको ऐड कराया था। चलिए, तो फोर kingdom classification system आज हम पढ़ेंगे कि क्या होता है। बच्चे भी बेचारे परेशान हो गए होंगे कि कब हम लोग फाइव kingdom classification पे पहुंचेंगे, अभी तक फोर पे ही अटके। तो पहुंच जाएंगे, परेशान मत होइए आप लोग। धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप चलेंगे ना तो पढ़ने में भी सही लगेगा और आपकी मतलब फर्दर नॉलेज भी इंक्रीज होगी। चलिए, तो लेट्स गेट स्टार्ट स्टार्टेड। चलिए, four kingdom classification system. The four kingdom classification system include Monera in addition to Protista. अच्छा, हमें ये तो पता था कि Plantae और Animalia बन गया था, उसके बाद फिर अर्नेस्ट हैकल ने Protista बना दिया, Protista एक किंगडम दे दिया। तो जो फोर kingdom classification में जो नया किंगडम ऐड हुआ वो था Monera, ठीक है। Monera याद रखिएगा किसका किंगडम है। Monera के अंदर बैक्टीरियाज को डाला गया। दुनिया भर के जहान के जितने बैक्टीरियाज हैं उनको पूरी एक अलग से किंगडम दे दिया गया Monera, उसी में जाओ और वहीं पे रहो आराम से, ठीक है। तो Protista तो डस्टबिन है, जैसे आपको मैं बताया कि Protista में जो कुछ नहीं आ रहा वो सब डाल दो। तो फिर क्योंकि Monera, क्योंकि बैक्टीरियाज भी Protista में नहीं आ रहे थे, तो स्पेशली बैक्टीरियाज के लिए, और वो प्लांट में भी नहीं आ रहे थे और वो एनिमल में भी नहीं आ रहे थे। कुछ बैक्टीरिया तो जैसे साइनोबैक्टीरिया ब्लू ग्रीन एल्गी है, वो तो उस, वो क्लोरोफिल पिगमेंट है, तो चलो वो तो ठीक है, मगर बाकी भी बहुत सारे ऐसे उनके मतलब हैबिटेट ही अलग है एनिमल से और प्लांट से। और जैसे जैसे मतलब इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप आपका बेटर से बेटर होता गया, तो जाहिर सी बात है उन, उनके स्ट्रक्चर के बारे में और पता चलता गया कि कैसा स्ट्रक्चर है, क्या है बैक्टीरिया में, ठीक है। चलिए देखते हैं क्या लिखा है। The four kingdom classification system include Monera in addition to Protista. Protista के साथ साथ कौन जुड़ गया? Protista के साथ साथ Monera जुड़ गया, ठीक। Plant and Animalia studies with electron microscope made it clear that bacteria and related organism have different nuclear structure. इन्होंने कहा कि जैसे जब इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से देखा गया तो ये क्लियर हो गया था कि जो बैक्टीरिया है और उससे मिलते जुलते ऑर्गेनिज्म हैं उनका जो स्ट्रक्चर है वो अलग है। किसके बेसिस पे? न्यूक्लियर स्ट्रक्चर के बेसिस पे। क्या मतलब हुआ? मतलब उनके न्यूक्लियस के बेसिस पे वो अलग है, न्यूक्लियर स्ट्रक्चर पे उनका कुछ अलग स्ट्रक्चर है। सो दे आर प्रोकैरियोट्स। पहली चीज़, पूरे किंगडम में, फाइव kingdom classification में बैक्टीरिया ही है जो प्रोकैरियोट्स होंगे। मैंने कल आपको बताया था ना कि प्रोकैरियोट्स क्या होते हैं। प्रोकैरियोट्स वो होते हैं जिनका जो न्यूक्लियस होता है वो इस तरह से फैला पड़ा रहता है और उनके बाहर कोई न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होती। हम जो है वो किस में आते हैं? हम आते हैं आपके किसके अंदर? हम आते हैं यूकैरियोट्स में, ठीक है। चलिए, I hope इतना समझ में आ गया होगा आपको, ठीक है। They are prokaryotes, thus kingdom Monera was created by Copeland. किसने दिया फोर किंगडम सिस्टम? कोपलैंड ने, ठीक है। फोर किंगडम classification को देने वाले साइंटिस्ट कौन थे? कोपलैंड। कोपलैंड ने Monera को दिया था, ठीक। Fungi continue to remain with plant in this system. मगर अभी भी देखिए Fungi चल रही है किसके साथ? प्लांट के साथ, जबकि फंगस अलग है प्लांट से कैरेक्टर में, मगर फिर भी अभी उसको एल्गी और Fungi को प्लांट किंगडम में ही डाला गया। एल्गी तो चलो ठीक है, वो तो क्लोरोफिल पिगमेंट रखती है तो वो तो सही है, मगर फंगस तो सही नहीं, फंगस के पास तो क्लोरोफिल पिगमेंट नहीं होता। यहाँ तक कि मोड ऑफ nutrition भी अलग है फंगस का, वो ऑटोट्रॉफिक है और ये हेटेरोट्रॉफिक है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं फिर। आ गया आपका फाइव kingdom classification system. चलिए, the classification was propose by R.H. Whittaker. याद रखिएगा, फाइव kingdom classification system को देने वाले हैं R.H. Whittaker. अभी तक हमारी एनसीईआरटी में बताए क्या करा गया है, उसको अपडेट नहीं किया गया, मगर किंगडम तो बहुत हो गए हैं क्लासीफाई। सिक्स kingdom क्लासीफाई हो गया, सेवन हो गया, एट हो गया है। बाहर की जगहों पे जो मतलब बाहर की कंट्रीज़ में जो बच्चे स्टडीज़ कर रहे हैं ना, उनको तो पता है कि उनका किंगडम जो है वो आठ तक डिस्कवर्ड हो चुके हैं और उससे आगे भी शायद हों, मगर अभी भी हमारी एनसीईआरटी में फाइव kingdom classification system ही चल रहा है। चलिए, तो जो एनसीईआरटी में चल रहा है वो तो अभी पढ़ना ही है हमें। बच्चे कह रहे होंगे हाँ फाइव और बढ़वा दो ताकि हमारी पढ़ाई के लिए मुसीबत हो जाए, ये मैडम तो और है। चलो, this classification was propose by R.H. Whittaker. तो ये classification किसने किया था? R.H. Whittaker ने किया था 1969 में। इतना कोई इशू नहीं है, डेट्स का कोई इतना बड़ा इशू नहीं होता बायोलॉजी में, इतना डेट नहीं मतलब डेट के ऊपर इतना ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जाता, स्पेशली बायोलॉजी सब्जेक्ट के ऊपर। होगा कुछ जगह पे जब बहुत इंपॉर्टेंट डेट होगी तब वो ये नहीं पूछेगा आपसे कि kingdom class five kingdom classification system R.H. Whittaker ने कब दिया, वो ये पूछेगा फाइव kingdom classification किसने दिया। तो R.H. Whittaker इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। Before 1969 the classification system for the living organisms have undergo several changes over time. जैसे क्योंकि आपको पता ही है इतने सारे साइंटिस्ट उसको क्या कर रहे थे, अरेंज करने की कोशिश कर रहे थे, तो कई बार वो सेवरल चेंजेस आए उसमें, ठीक है ना। First kingdom, second kingdom, third kingdom, fourth kingdom, five kingdom. He created fungi as a separate. इन्होंने कमाल की काम ये करा कि फंगस को इन्होंने अलग कर दिया प्लांट किंगडम से। सॉरी, क्या करा इन्होंने, इन्होंने फंगस को ही अलग कर दिया प्लांट किंगडम, जो बहुत अच्छी चीज़ थी। अब कितने किंगडम बन गए देखिए, फिर से एक बार रिकॉल करते हैं। सबसे पहले कोपलैंड ने दिया था Protista, नहीं अर्नेस्ट हैकेल ने Protista दिया था। फिर कोपलैंड ने क्या दिया, Monera दे दिया, और विटेकर ने क्या कर दिया, Fungi लगा दिया उसके अंदर, तो बन गया फाइव kingdom classification system. अच्छा, फंगस को इन्होंने अरेंज कर दिया तो फिर classification में थोड़ा आसानी हो गई। अब देखिए ये है R.H. Whittaker का फाइव kingdom classification.
ठीक है, मोनरास क्या होते हैं? Monera होते हैं बैक्टीरिया। Monera किंगडम के अंदर बैक्टीरिया होते हैं और ये अकेले इन चार Kingdom Classification, चार जो किंगडम है ना, इनमें ये अकेला जो Monera है ना, ये Protista है, मतलब सॉरी ये Protista कह रही हूँ, ये प्रोकैरियोट्स है, ठीक है। बाकी सारे यूकैरियोट्स हैं, सबके न्यूक्लियस के बाहर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन प्रेजेंट, ठीक है। चलिए उसके बाद सेकंड क्या है, Animalia हो गया, इसमें सारे एनिमल्स को इंक्लूड कर दिया गया। उसमें भी सब किंगडम हुए। अभी आप जब Kingdom Animalia अलग से पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि उसमें भी कई सारे डिवीज़न है कि कौन सा कीड़े अलग हैं और कोई चीज़ अलग है, कुछ अलग है, आपको खुद पता चल जाएगा जब आप Kingdom Animalia पढ़ेंगे। उसके बाद आया Kingdom Fungi, ठीक है। फंगस को एकदम ही अलग कर दिया इन्होंने, ये फंगस का क्योंकि मोड ऑफ nutrition भी तो अलग था। Plantae किंगडम, एल्गी को Plantae में रखा है इन्होंने अभी, तो Plantae किंगडम हो गया। उसके बाद आया Protista. अब कहानी आती है कि अगर इसको इन्होंने बांट दिया तो इन्होंने कोई कुछ बेसिस वेसिस लिया कि यूँ ही बांट दिया, चलो चलो तुम इधर चलो, तुम इधर चलो, तुम इधर चलो, बट गया। ऐसा थोड़ी ना होता है, किसी के बेसिस पे बांटा होगा ना। मतलब देखिए classification अगर करे करा जाता है तो उसका कुछ ना कुछ बेसिस होता है कि हम किसी चीज़ को बांट रहे हैं तो अगर एक क्लास में बच्चे हैं तो उन्हें किसके अकॉर्डिंग बांट रहे हैं, या तो जेंडर के अकॉर्डिंग बांटेंगे, मेल अलग हो जाओ, लड़के अलग हो जाओ, लड़की अलग हो जाए, या फिर हाइट के बेसिस पे बांट देंगे कि ठीक है एक काम करो, इतनी हाइट वाले इधर आ जाओ, इतनी हाइट वाले इधर आ जाओ और इतनी हाइट वाले इधर, हाइट के बेसिस पे बांट देंगे। और किस डिवीज़न पे बांट सकते हैं, इन स्किन के कलर पे भी बांट सकते हैं, कॉम्प्लेक्शन पे बांट सकते हैं, और भी बांट सकते हैं बहुत सारी चीज़ों पे, ठीक है। या फिर हम मैरिड बेसिस पे बांट सकते हैं, जो बच्चे टॉपर्स हैं वो इधर आ जाए, जो एवरेज है इधर आ जाए, फिर ठीक है थोड़े से जो वीक है वो इधर आ जाए, तो किसी भी बेसिस पे बांट सकते हैं। तो हमें एक आधार रखना पड़ता है कि हम बांट किस बेसिस पे रहेंगे, तो पता चले कि हम यूँ ही बांट रहे हैं, घर की सरकार है कि बस हम ऐसे ही बांट देंगे कि तुम Fungi इधर चले जाओ, Plantae इधर चले जाओ, Animalia इधर चले जाओ, नहीं, तो बेसिस होता है। चलिए तो देखते हैं R.H. Whittaker ने इसका बेसिस क्या रखा था, ठीक है। R.H. Whittaker जो थे उन्होंने इसके बेसिस में सबसे पहली जो मेन चीज़ ली थी वो थी cell structure. सेल का स्ट्रक्चर कैसा है, यानी फाइव Kingdom Classification में जो पहली चीज़ उन्होंने नोटिस करी वो था सेल का स्ट्रक्चर। बांटा किस बेसिस पे, कि सेल के स्ट्रक्चर पे, यानी कि इनका सेल का स्ट्रक्चर क्या है, मल्टी सेलुलर है, प्रोकैरियोट्स हैं, यूकैरियोट्स हैं, कि यूनिसेलुलर हैं, क्या है ये, ठीक है। तो उसके बेसिस पे बांटा गया। सेकंड था मोड ऑफ nutrition. देखिए मैं आपको बता दूँ, तीन तरह के मोड ऑफ nutrition होते हैं। सबसे पहला होता है ऑटोट्रॉफिक। ऑटोट्रॉफिक वो होते हैं जो अपना खाना खुद बनाते हैं, ऑटो मतलब सेल्फ, ठीक है। तो जो अपना खाना खुद बनाते हैं तो वो तो दुनिया में प्लांट ही हैं, सिर्फ प्लांट्स अपना खाना खुद बनाते हैं और एल्गी वगैरह अपना खाना खुद बनाते हैं। क्यों? क्योंकि हम तो प्लांट के ऊपर एक तरह से डिपेंडेंट है। अगर हम वेजिटेरियन हैं तो भी और नॉन वेजिटेरियन हैं तो भी इनडायरेक्टली भी डिपेंडेंट है, ठीक है। अब देखिए मोड ऑफ nutrition में तो पहले ही देखा गया कि ऑटोट्रॉफिक क्या कौन है।
हिट्रोट्रॉफिक कौन है, फिर सेप्रोट्रॉफिक कौन है। तो हिट्रोट्रॉफिक वो होते हैं जो दूसरे के ऊपर खाने के लिए डिपेंड करते हैं, ठीक है। हम प्लांट को इन्वायरमेंट दे देते हैं, अच्छा वाटर दे देते हैं, सॉइल दे देते हैं, लाइट दे देते हैं। अब लौकी कद्दू तो वो खुद ही बनाएगी ना, प्लांट तो खुद बनाएगा ना, हम थोड़ी ना हाथ हिला के कहेंगे आ जा लौकी तो हमारे हाथ में लौकी आ जाएगी, ऐसा थोड़ी ना होता है। तो हम डायरेक्टली इनडायरेक्टली क्या कर रहे हैं, प्लांट के ऊपर डिपेंड कर रहे हैं। हम तो डायरेक्टली ही करते हैं, वेजिटेरियंस तो डायरेक्टली ही करते हैं, ठीक है। और और जो नॉन वेजिटेरियन वो इनडायरेक्टली करते हैं, बिकॉज जो वो जो वो जिस एनिमल को खाएंगे वो एनिमल क्या करेगा, वो भी तो प्लांट खाए, वो भी तो कुछ ना कुछ खाएगा ना, तो इस बेसिस पे, ठीक है। उसके बाद क्या हो गया, उसके बाद आ गया सेप्रोफाइटिक, वो nutrition होता है जिसमें सड़ा गला खाना खाया जाता है। और वो कौन होते हैं, उस मेम, उसके मेंबर कौन है, वो है आपके फंगस, Fungi. Fungi kingdom के जितने भी मेंबर हैं वो सेप्रोफाइटिक है, जो सड़ा गली चीज़ें होती हैं वो उनके ऊपर लगते हैं। गीली ब्रेड कहीं पड़ी होगी तो उस पर लग जाएंगे, पुराना खाना कहीं रखा होगा तो उसके ऊपर लग जाएंगे, ठीक है। कोई एनिमल मर जाएगा तो उसके ऊपर लग जाएंगे। तो फंगस जो है वो सेप्रोफाइटिक मोड ऑफ nutrition को शो करता है। वो है तो एक तरह से हिट्रोट्रॉफिक ही, दूसरे के ऊपर डिपेंड कर रहा है, मगर वो सड़े गले खाने को खाता है। सेप्रो का मतलब होता है रोटन, तो वो क्या इसमें आता है, वो आता है आपका सेप्रोफाइटिक nutrition. अब आते हैं third, thallus organization. Thallus organization का मतलब होता है, thallus organization, कुछ इस, हाँ कुछ स्पेलिंग में गलत हो गया, मेरी स्पेलिंग गलत हो गई, दो बार शायद लिख दिया, कुछ हो गया। चलिए, तो thallus organization जो होता है बेसिकली क्या है कि उनका बॉडी का पार्ट कैसा है, मतलब उनकी बॉडी किस में डिवाइड है। देखिए जो एल्गी होती है उनकी body thallus like structure show करती है। थैलस मतलब एक थैली की तरह से, ठीक है। तो उनका बॉडी का स्ट्रक्चर क्या है, वो अगर जैसे कोई प्लांट है, आप कह रहे हैं प्लांट है ये, तो प्लांट को रूट शूट स्टेम में डिवाइड होना चाहिए ना, तभी तो पता चलेगा ये प्लांट है। उसमें वेस्कुलर टिश्यू होना चाहिए। तो इस तरह इन्होंने thallus organization रखा जिस जो कि एल्गी के अंदर पाया जाता है और एक थैली की तरह स्ट्रक्चर होता है। अभी आपको जब एल्गी पढ़ेंगे डिटेल में तो पता चल जाएगा ये। उसके बाद reproduction कैसे करता है, मोड ऑफ reproduction क्या है इसका, असेक्सुअल मोड ऑफ reproduction है, ठीक है, मतलब एक ही पार्टनर से reproduction हो जाता है या फिर दो पार्टनर का इन्वॉल्वमेंट होता है, मेल और फीमेल गैमेट बनते हैं नहीं बनते, ये सारी चीज़ें। लास्ट था फिफ्थ phylogenetic relationship, मतलब उनका विकास कैसे हुआ है, पहले छोटे organism क्या थे, उसके बाद वो कैसे उन्होंने इवोल्यूशन किया, धीरे धीरे अपने आप को कैसे बढ़ाया, फिर आगे वो कैसे बढ़कर प्लांट बने, मतलब आज जो प्लांट बने वो पहले कैसे थे, ये मैटर करता है। जब आप ट्वेल्थ में जाएंगे तो आप पढ़ेंगे इसके ऊपर, एक सक्सेशन पूरा पार्ट है, ठीक है। तो उसमें क्या होता है कि बताया गया है कि फाइलो जो बड़े बड़े आपको प्लांट्स दिखते हैं वो यूं ही आसमान से आके खड़े नहीं हो गए, उनको लाखों वक्त मतलब मिलियंस ऑफ टाइम्स, मतलब कम से कम मान के चलिए कई साल लग गए उनको बनने में, कई लाखों साल लगे होंगे तब जाके वो आज इस शक्ल में हमें नज़र आते हैं बड़े बड़े प्लांट्स। ठीक है, तो चलिए फिर आज हमने इतना ही इसे पढ़ा, आज हम इसे इतना ही में ही सम अप करते हैं। कल हम इसके मेरिट्स, डिमेरिट्स और अलग से Monera को स्टार्ट कर देंगे। अगर आप लोग को मेरा वीडियो पसंद आ रहा हो तो please like, share and subscribe करिए। ठीक है, थैंक यू।